जय मराठ काली भक्तों, आज का जो वीडियो है ये वास्तुशास्त्र को लेकर मैं बना रहा हूँ। हमेशा की तरह मैं आप लोगों को पहले तो दिल से धन्यवाद करने जा रहा हूँ, क्योंकि हर एक वास्तु के वीडियो में आप लोगों को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है मुझे, आप लोगों को खूब प्यार मिलता है और सवाल आपके आते रहते हैं मेरे पास, और जिसके आधार पर मैं आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ ताकि आपकी परेशानी का हल मैं आपको दे सकूँ। आज का वीडियो भी कुछ उसी तरीके से बनाया गया है, क्योंकि मेरे पास आए दिन सवाल आ रहे थे, गुरुजी वास्तुशास्त्र में जो मुख्य दरवाज़ा है या मुख्य गेट है उसका आधार क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, किस तरीके से हम अपने घर के मुख्य दरवाजे में क्या ऐसा करें जो अंदर कभी भी कोई विपत्ति, कोई दलिद्री, कोई दुख, कोई कष्ट, कोई बीमारी, कोई तंत्र मंत्र, कोई परेशानी ना आए। आज उन्हीं सवालों के जवाब को लेते हुए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आप लोगों से निवेदन है, ये वीडियो आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसे शरीर में हमारे बॉडी में मुंह हमारा बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है ना, कि इस मुख में जो भी अंदर जाएगा, पेट में जाएगा, हमारी आंतों में जाएगा, हमारे शरीर में जाएगा, क्या खून बनेगा, क्या पानी बनेगा, और क्या अन्न होगा और क्या वेस्टेज होगी, सब आप लोगों को ज्ञात रहता है। उसी तरीके से वास्तुशास्त्र में हम घर का जो मेन एंट्री होती है वो भी मुख कहलाता है। बस ये समझ जाइए, जो इस मुख में जाएगा यानी कि जो इस घर में जाएगा, क्या जा रहा है, कैसा जा रहा है, उसी से पूरा घर आपका एनर्जाइज होगा। ठीक है, तो आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स देने वाला हूँ, कुछ ऐसी खास जानकारी देने वाला हूँ जिसमें अगर आप मुख्य द्वार में ये काम करते हैं तो आपके घर में कोई विपत्ति नहीं आएगी, खाने की कमी नहीं होगी, कलेश नहीं होंगे, नेगेटिविटी नहीं आएगी, नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव नष्ट और ध्वस्त होता जाएगा। ठीक है, उससे पहले मैं समझ जानकारी दूं, आप लोगों को निवेदन है हमेशा की तरह, अगर आप भी मुझसे पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहते हो, कोई प्रॉब्लम में फंसे पड़े हो, कोई संकट बाधा है, किसी प्रकार हो, कोई भी तंत्र मंत्र हो, किसी भी चीज़ का आपको सॉल्यूशन चाहिए, आप मेरे से पर्सनली कंसल्टेशन ले सकते हैं ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करके। ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आपने क्या करना है, मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल या फेसबुक प्रोफाइल पे जाना है, वहाँ मैसेज बॉक्स पे जाके मैसेज करना है अपॉइंटमेंट लिख के, चार्जेस पे करके आपने टाइम लेना है। उस निर्धारित समय पे इंस्टा कॉल या फेसबुक कॉल के माध्यम से स्वयं मैं आपसे बात करूंगा, आपकी प्रॉब्लम डिस्कस करूंगा और जो भी प्रॉब्लम होगी उसका समाधान आपको दे दूंगा। ठीक है, अब ये करना कैसे, आप मेरे यूट्यूब चैनल का नाम नीचे ब्लिंक होता हुआ देख रहे हैं, Officialdevibhagwatishakti, ठीक इसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल भी है, फेसबुक प्रोफाइल भी है। वहां जाके आप मैसेज कीजिए, संपर्क कीजिए और सॉल्यूशन आपके पास होगा। ठीक है, आ जाते हैं आज के वीडियो पे। तो वीडियो में जैसा मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मेन दरवाजे पर रोज सुबह अगर आपने ये काम कर दिया, ये इस नियमों का पालन कर दिया, एक तो लक्ष्मी माँ आपका घर कभी नहीं छोड़ेगी। ठीक है, कौन चाहता है कि लक्ष्मी माँ चली जाए घर से? कोई भी नहीं चाहता होगा, है ना। वास्तुशास्त्र के अनुसार जीवन यापन करें तो घर में सुख समृद्धि और खुशियां आपकी भरी रहनी चाहिए। अगर शास्त्रों की बात करूं तो शास्त्र अपनाने से, वास्तुशास्त्र अपनाने से हर व्यक्ति सुखी जीवन बिताते हैं।
वास्तु में मुख्य द्वार को लेकर कुछ सरल उपाय भी बताए गए हैं, जिसमें वास्तु क्या कहता है, यदि सुबह उठते ही आप अपने मुख्य द्वार पर ये काम कर लेते हो तो आप पर माँ लक्ष्मी की अपरंपार कृपा बन जाती है। साथ ही आपके घर में संपन्नता और सुख समृद्धि भी आती है। शास्त्रों के अनुसार घर का मुख्य द्वार साफ सुथरा, सुव्यवस्थित और सुसज्जित होना चाहिए। इसका प्रभाव घर में आने वाले लोगों पर अच्छा पड़ता है। इससे एक नकारात्मक ऊर्जा का जो है वो नाश होता है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार दुगनी तिगनी तेजी से बढ़ता जाता है। अब जो टिप्स हैं, जो जानकारी है, जो आपने करना ही करना है, वो आपको सबसे पहले बता देता हूं मुख्य द्वार को लेकर। पूजा के बाद आपने सबसे पहले क्या काम करना है मैं आपको समझा देता हूं। घर में सुख समृद्धि लाने के लिए रोजाना पूजा पाठ के बाद एक बर्तन में पानी और हल्दी मिलाकर मुख्य द्वार पर छिड़काव करना है। नियमित रूप से द्वार पर सुबह शाम घी का दीपक जलाना है। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में वास करती हैं। तो वैसे तो हम साल में एक बार ही दीपावली मनाते हैं, फिर आप दीप दे, देव दीपावली थी तब आपने दिए जलाए होंगे। इस तरीके से हम कभी ना कभी करते हैं, बट बहुत कम करते हैं। पर मैं आपको अगर बोलूं, कुछ लोग बोलेंगे तुलसी पर हम दीप प्रज्वलित करते हैं, अच्छी बात है तुलसी माता पे आप दीप प्रज्वलित करते हैं, पर घर की मुख्य चौखट पर भी आप अगर घी का दीपक जलाओगे ना, आ, मतलब इस समय पे जैसे गोधूली का समय है, शाम के समय पे छः सात बजे के करीब, आजकल तो अंधेरा जल्दी हो जाता है, उस समय पे आप दीप प्रज्वलित करो, देखो आप पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न होगी होगी, उस घर में माँ लक्ष्मी ज़रूर आएगी आएगी, ठीक है। दूसरी चीज़ आपने क्या ध्यान रखनी है कि मुख्य दरवाजे पर पानी आपने गिराना है। पानी क्यों गिराना है मैं आपको समझा देता हूँ, फैलाना नहीं है। वास्तुशास्त्र के अनुसार सुबह उठकर सबसे पहले अपने इष्ट को नमन करके उसके बाद अपने घर के सभी खिड़की दरवाजों को खोल देना आपने। अब ये ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो छोटी-छोटी चीज़ें कोई नहीं सिखाएगा, पर ये कहते हैं कि घर की अगर लक्ष्मी कर ले, बड़ी बहू, बड़ी सास जो भी है, म-, मतलब हेड ऑफ द फैमिली अगर कोई महिला है तो वो कर ले तो हंड्रेड परसेंट उस घर में पैसों की कभी कमी नहीं होती है। तो ये पहले से पुरखों से चला आ रहा एक व्यवहार है, नियम है, अगर करते हो तो रिजल्ट हंड्रेड परसेंट होते हैं, उस घर में खूब तरक्की होती है, ये बात गारंटेड है, ठीक है। तो एक तो आपने जैसे इष्टों का नाम लेके उनको नमन करना है, खिड़की दरवाजे खोलने हैं, फिर घर में मुख्य द्वार की देहरी जो होती है ना, वहां पर झाड़ू लगाना है। झाड़ू लगाने के बाद मुख्य द्वार की देहरी को पानी से धुल देना है। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी हल्दी भी मिला सकते हो।
ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। कहा जाता है नियमित रूप से ऐसा करने से आर्थिक तंगी से छुटकारा आपको मिलने लग जाता है, साथ ही साथ रुपयों और पैसों की कमी भी कभी नहीं होती उस घर में। ठीक है, दूसरी चीज आपने ध्यान रखने वाली क्या है कि स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक की जानकारी मैं आशा करता हूं सभी को होगी। वास्तु के अनुसार घर का मुख्य द्वार जो होता है ना, ऊर्जा के प्रवाह का सबसे अहम स्थान होता है। इसलिए सकारात्मक ऊर्जा के लिए मुख्य द्वार पर गणेश जी की प्रतिमा लगानी चाहिए। पर एक चीज का खास ही ध्यान रखना है, उन्हें द्वारपाल नहीं बनाना आपने। दूसरा, उनके पीठ के दर्शन नहीं होने चाहिए किसी भी तरीके से। इसके अलावा सुबह उठने के बाद घर के मुख्य द्वार पर सिंदूर या कुमकुम से ओम और स्वास्तिक और शुभ लाभ का चिन्ह बनाना बहुत शुभकारी होता है। ऐसा करने से घर में रहने वाले सदस्य रोग मुक्त रहते हैं, साथ ही आपके घर में कोई भी अनहोनी नहीं होती है और नकारात्मकता आती ही नहीं है। दूसरी चीज रंगोली है। अब लोग रंगोली कब बनाते हैं? सिर्फ और सिर्फ दीपावली पर या दिवाली पर। अगर हम दक्षिण दिशा का कल्चर देखें, दक्षिण दिशा में जाओगे ना तो वहां पर ये चीजें फॉलो होती हैं और ऐसा किया जाता है कि रोज सुबह अपना फर्श साफ कर कर वो रंगोली बनाते हैं नई नई। ठीक है, तो वास्तु के अनुसार घर के मुख्य द्वार के दोनों ओर छोटी सी, चाहे थोड़ी सी बनाओ बट छोटी सी रंगोली अवश्य बनानी चाहिए। अगर आप रोजाना ऐसा नहीं कर सकते तो आपको सप्ताह में एक बार रंगोली जरूर बनानी चाहिए। कहा जाता है कि इससे मां लक्ष्मी अतिशीघ्र प्रसन्न होती है और आपके घर में पैसों की तंगी कभी नहीं होने देती है। मतलब आपको कभी मांग के नहीं खाना पड़ेगा, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। दूसरी चीज, घर के मुख्य द्वार के सामने तुलसी और केले का पौधा लगाना अत्यंत शुभकारी माना जाता है। पर केला घर के अंदर मत लगाना, बाहर लगा सकते हो। और तुलसी का पौधा तो होता ही होता है खैर हर घर में। सभी वास्तु दोषों से मुक्ति इससे मिल जाती है और आपकी नकारात्मकता आदि से ज़्यादा यहीं खत्म हो जाती है। दूसरी चीज़, घर के द्वार पर घंटियों की झालर लगाएं। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती। और जिसको हम तोरण बोलते हैं, अशोक के पत्ते ले लो, उनसे आप तोरण बनाओ, उस पर हल्दी कुमकुम लगाओ, माँ लक्ष्मी का ध्यान करो और उसकी तोरण बनाओ मौली धागे में बांध के, और उसको अपने घर में शुक्रवार के शुक्रवार हर हफ्ते चेंज करते रहो। पुरानी को जल प्रवाह करो, नए को लगाओ, पुरानी को जल प्रवाह करो, नए को लगाओ। देखो माँ लक्ष्मी का ऐसी कृपा मिलेगी, ऐसी कृपा मिलेगी जो कहीं भी ना मिलती हो। ठीक है, क्रिस्टल बॉल, मुख्य द्वार पर क्रिस्टल बॉल लगाएं। दरवाजे पर लाल जो है फीता लगाना है आपने, और ये क्या करता है, ये भी नेगेटिविटी को दूर करता है आपके घर की। तो लाल फीता और क्रिस्टल बॉल आपने दरवाजे पे लगानी है।
दूसरी चीज जो अहम है और सबके घर में होनी ही चाहिए वो है सफाई। हाथों की नहीं, दिमाग की नहीं। मुख्य द्वार के सामने या आसपास गंदगी या कबाड़ नहीं रखना चाहिए, बल्कि ये हमेशा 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 साफ सुथरा होना चाहिए। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। घर के दरवाजे खोलते या बंद करते समय कोई आवाज नहीं आनी चाहिए, चीं-चिहाट की, चरचुर की, ऐसी आवाज नहीं आनी चाहिए। ये घर में क्या होता है, नकारात्मकता लाते हैं। नेगेटिविटी आएगी तो बीमारी आएगी, बीमारी आएगी तो बीमारी में पैसा जाएगा और फिर कुछ ना कुछ अनहोनी हो सकती है। घर में सकारात्मकता लाने के लिए हर गुरुवार को पीले फूलों की माला लगाएं, निश्चित रूप से लाभ मिलेगा ही मिलेगा। और श्री हरि और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करें, माँ के मंत्रोच्चारण करें और ध्यान करें। और माँ को अगर कमल का पुष्प अर्पित कर सकते हो प्रत्येक शुक्रवार तो और भी सोने पे सुहागा हो जाएगा। अगर आपको भी मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कर देना। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी, जय श्री नारायण या जय माता दी जरूर लिखें। दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।